मध्य प्रदेश के दमोह से क्रिसमस पर एक बड़ी खबर आई है। यहां बुंदेलखंड के प्रख्यात संत बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री द्वारा आयोजित की जा रही श्री राम कथा के दौरान धर्म परिवर्तन कर चुके लगभग दो सौ दलित परिवारों ने वापस ईसाई धर्म से सनातन धर्म में प्रवेश किया है। जी हां, ये तस्वीरें मध्य प्रदेश के दमोह जिले की हैं, जहां पर धर्म परिवर्तन कर चुके दलित परिवारों के तकरीबन दो सौ से ज़्यादा सदस्य पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के कथा स्थल पर पहुंचे और उन्होंने अपने अनुभवों को यहां बागेश्वर धाम पीठाधीश्वर के सामने रखा और उसके बाद वापस सनातन संस्कृति में लौटने की शपथ ली। सबसे पहले सुनिए इस कथा स्थल पर क्या हुआ, किस तरह से अहिरवार जाति के इन लोगों ने पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री को बताया कि किस तरह वे लालच और प्रलोभन के कारण ईसाई बन चुके थे और अब क्यों वापस सनातन धर्म में आना चाहते हैं। सुनिए।
ये बुंदेलखंड में एक बहुत बड़ा विषय, जो कि जितने भी मीडिया बंधु हैं उनके सामने ये कार्य हो रहा है। हमने कैसे हो जाओ सर, हमने <clears throat> किसी को भी पहले पूर्व में हम मिले तो नहीं है किसी से, ना किसी को मिले हैं। ये सब वो लोग हैं जिन्होंने सनातन धर्म, एक ऐसा धर्म छोड़ा था जहां जिस सनातन में आने के लिए देवता भी तरसते हैं। चूंकि इनकी गलती नहीं है, भोले भाले लोग हैं, आप लोगों को बहकाया गया होगा, हमें जहां तक पता है। पैसा भी दिया गया क्या? बोलो, पैसा भी दिया गया कि, लगभग कितना रुपया? ये देखिए, ये हम नहीं बोल रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा जितने भी पत्रकार बंधु हैं, ना हम बोल रहे हैं ना हम हम इनको सिर्फ ये बता रहे हैं। कई लोग ऐसे बैठे हैं जिनको ये बताया गया था कि कोई जो उनके भगवान हो, हमें उनके भगवान से कोई बुराई नहीं है। उन्होंने कहा, ऐसा भी कहा जो हमें ज्ञात है कि तुम्हारे लड़का हो जाए, बीमारी मिट जाए, ऐसा कौन है जैसे ऐसा किसी को कहा खड़ा हो जाए, हाँ ये लोग ऐसा कहा था, क्या बोले? हाँ क्या नाम है? ये माइक पकड़ो जरा, चालू कर दो, नीचे बटन होगा छोटा सा, ये आप लोग बैठे।
आपके बच्चे की दवाई करवा देंगे और आपका परिवार करते हैं वो करेंगे, परंतु ऐसा कुछ हो और कुछ पैसे भी दिए लोगों ने हम लोगों को। और
चर्च ना जाए तो इधर नजदीक आ जाओ जरा, माइक व्यवस्था जरा ठीक करो आप।
आपको संडे में कुछ भी काम हो, आपके घर में कोई मर भी गया हो तो परंतु उसके पहले आपको प्रार्थना के लिए आना पड़ेगा चर्च में। परंतु हम लोग जैसे कभी गरीब लोग हैं, मजदूरी करने वाले थे, तो हम लोग ना जाएं तो हम लोग घर आके डांटे डांटे करते थे और हम लोग बोला करते थे पर्चा बांटो, ये ऐसा है, और हिंदू धर्म के बारे में बोला करते थे कुछ ऐसा वैसा। तो हम लोगों ने उनका विरोध किया कुछ पहले, बहुत पहले तो लोगों हम लोगों को इतना बहुत सहयोग नहीं था किसी का, तो इस कारण हम लोगों को डर भी था कि ये लोग इतने पावरफुल हैं, तो हम लोगों को डर लगा था उसके कारण। और उन लोगों ने जो पाँव के इलाज के लिए बोला था, मेरे दोनों पाँव में चौबीस घंटा दर्द रहता है, ऐसा कुछ नहीं हुआ कि वो हमारी दवाई एक रुपए की दवाई नहीं उन्होंने मुझे करवाई है।
तो आप क्या नाम बताया आपने?
जितेंद्र कुमार अहिरवाल।
जितेंद्र कुमार अहिरवाल। कहाँ के हो बेटा?
आम चोपड़ा रैयत वाले जीरट के रहने वाले थे।
अजयगढ़, जेरठ।
हाँ जी।
इको अलग करो यार।
अच्छा, जेरठ के रहने वाले।
भैया हमारे भी हैं यार।
इसमें थोड़े से पीछे उनका तो ठीक है, लेकिन आप लोगों की भी गलती है। ना लालच में जाते, ना उनके चक्कर में पड़ते, ना आज ये टाइम आता। सबसे बड़ी बात और सबसे बड़ी दिक्कत ये है, अपने धर्म में आप उस सनातन धर्म से हैं जहां आपके पूर्वजों ने भगवान राम की सेवा के लिए रैदास जी ने, रविदास जी ने जिंदगी भर जब तक वह जीवंत रहे तब तक अनेक लोगों को मुंह तोड़ जवाब दिया सनातन धर्म की रक्षा के लिए। रविदास जी के ऊपर कितनी विपत्तियां नहीं आई। यज्ञोपवीत के लिए पूछा गया क्या तुम्हारे जनेऊ है, उन्होंने तन काट कर अपने शरीर के अंदर जनेऊ दिखा दिया। आप लोग उस समाज से हो और फिर भी आप छोटी मोटी बातों में आ गए। इसमें उनसे ज्यादा आप लोगों की गलती है। लेकिन अब जो बीत गया सो बीत गया। हम आपको निवेदन करेंगे, स्वधर्मे निधनम श्रेया, अपने धर्म में मरना अच्छा है दूसरे धर्म में विचार करने से। और चिंता मत करो, हम तो ना कोई चमत्कारी आदमी है, ना हम कोई ईश्वर हैं, ना हम कोई भगवान है। हम इतना जानते हैं संतों की कृपा से रैदास, रविदास, कबीर, मीरा, नानक, महात्मा बुद्ध, इन महर्षि वाल्मीकि, गोस्वामी तुलसीदास जी, इन संतों के प्रताप से हम इतना जानते हैं कि अगर आप लोग सच्ची श्रद्धा से अपने संतों को प्रणाम करके भगवान के चरण में आओगे, हनुमान जी तो तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। रविवार हो, सोमवार हो, मंगलवार हो, उस दिन ईश्वर तुम पर कृपा करेंगे।
जय।
तो अब जो बीत गया सो बीत गया। अभी परसों की एक बड़ी खबर है कि वो यहाँ आ रहे थे हमसे मिलने के लिए, तो उनके ऊपर हमला भी किया गया। वो सार्वजनिक बात हम नहीं करेंगे पूरी बात। तो आप लोग जो जो पुनः सनातन धर्म स्वीकार कर रहे हैं वो हाथ उठाओ,
उठा लो हाथ सब जन।
उठाओ।
स्वीकार कर रहे हो? अच्छा, हिंदू हो, बहुत अच्छा, ताली बजाओ इस बच्चे की। क्या बात है, तुमने तो नहीं छोड़ा। क्या नाम है? क्या नाम है? गणेश अहरवा। खड़े हो जाओ प्यारे, वाह प्यारे। अच्छा, दर्शन करवे आए। अच्छा, तुम्हारा नाम, तुम कुछ बोलना चाह रहे थे बीच में,
यही बोला था हम लोग शुरू से हिंदू हैं, हम लोग ने ईसाई वो नहीं अपनाया।
नहीं अपनाया तुमने, और बाकी जिनने अपनाया उनको क्या कहोगे तुम?
तो क्या बोले गुरु?
माइक ले लो, तुम भी कुछ बोलो, समझदार हो, बुद्धिमान हो। हाँ, और जो बहुत खतरनाक भी है, इनके परिवार वाले भी बैठे। <laughs> बहुत प्यारे, बहुत अच्छा,
इन्होंने हमारे सभी भाइयों और बहनों, मतलब पूरे हिंदू भाइयों के लिए ना कि इन्होंने गिरा दी, एकदम पूरी इज्जत गिरा दी। कुछ पैसों के लिए ये लोग बिक गए, धर्म बदल दिया इनने अपना।
वाह, इस बच्चे को ताली बजाओ, जोर से बजाओ।
अगर किसी से भी बोलते तो कोई भी मदद कर देता,
लेकिन अभी ये वापस आ रहे, अब तो दिक्कत नहीं है, साहस है, ज्यों के तो मानेंगे ना अपन।
नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। बाहर से
तुम लोग चिंता मत करो, कोई तुम्हारे साथ हो या ना हो, हम तुम्हारे साथ हैं।
बोले बागेश्वर धाम की जय,
हम जब तक प्राण रहेंगे तब तक तुम्हारे साथ रहेंगे। आज हम आप, आज तो हम पे कम समय है, आप लोग हमारे साथ आरती करने भी चलो कथा में। और आज मंच पर आप लोगों को मंच पर किसी ने नहीं बुलाया होगा, हम आप लोगों से आरती करवाएंगे मंच पर।
गौरी की जय,
व्यवस्था करो। कहाँ गए अजय जी?
जय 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 श्री राम,
आज आज सबकी आरती कैंसल, आप भी नीचे आरती करेंगे, आज ये लोग आरती करेंगे। आप साथ में आओ। ये चौबे जी की ड्यूटी लगाते हैं, सुन लो सब, ये चौबे जी की ड्यूटी लगाते हैं।
जय
हमें कोई प्रदर्शन नहीं करना है आपका, हमें आपको बल दे, देना है ताकि आपकी कोई हंसी ना उड़ाए, कोई खिल्ली ना उड़ाए, क्योंकि आपके अंदर डर भी अभी लगा है कि अब लोग क्या कहेंगे। कुछ नहीं कहेंगे, हम तुम्हारे साथ हैं। और जो चमत्कार वाली बात उन्होंने कही, हम उन पर कुछ नहीं कहेंगे, उन लोगों को भी ठीक है, वो अपनी जगह है, लेकिन अभी तुम्हारे और साथी रह गए, उनको ले आना, ताकि सनातन संस्कृति और हमारे पूर्वजों ने, हमारे आपके पूर्वजों ने सनातन के लिए अपने प्राण दे दिए, कम से कम अपने पूर्वजों को तो न लजाएं।
की जय,
और पैसा ले ले सुबह खा जाओ, कोनो दिक्कत नहीं, ये तो और लो देवे सो ले ले, क्यों पैसा दे का बुराई है, मैं भाड़ में जान दो, बाल बच्चे पले कौन लो अधिकारी है, अपन गरीब आदमी भी तो हमें लो दे जाए तो हमें पैसा ले लेने, बाकी ठटरी बाल देने। आओ हाँ, और पैसा ले ले कोनो दिक्कत नहीं, और तुम्हारे लोग खबर आवे तो मोल ले लियो पैसा है।
जय जय श्री राम।
लेकिन अब धर्म, अच्छा वो तीस लोग जो जो है उनके इतने डुबकी लगाया है, वे कौन कौन है? हाथ उठाओ।
खड़े हो जाओ आप लोग। रविवार कौन कौन जा, माताओं में से भी हैं, माताओं में से भी खड़ी हो जाओ। देखिए कोई शर्म नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अब तो आप सनातन में, आप भी बहन जी गई थी, इनको बहन जी को माइक देना। आओ बहन नजदीक। हाँ, आलोक कहाँ है? आलोक, ओ आलोक भगवान। हाँ, और तुम बीच में पहुंचो कक्का, तुम इधर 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 आ जाओ, इधर करो, तुम कहाँ बीच में चले जाओ, बीच में और जो है उनको बहुत इसमें आलो, आलोक ने बहुत मेहनत की है, पूरी मेहनत आलोक ने की है। एक बार आलोक हमारे अहिरवार जी को ताली बजाए, बहुत मेहनत की सबके लिए। हाँ बहन, माताओं में से भी है, माताओं में से भी खड़ी हो जाओ। देखिए कोई शर्म नहीं, कोई दिक्कत नहीं। अब तो आप सनातन में, आप भी बहन जी गई थी, इनको बहन जी को माइक देना। आओ बहन नजदीक। हाँ, आलोक कहाँ है? आलोक, ओ आलोक भगवान। हाँ, और तुम बीच में पहुंचो कक्का, तुम इधर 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 आ जाओ, इधर करो, तुम कहाँ बीच में चले जाओ, बीच में और जो है उनको बहुत इसमें आलो, आलोक ने बहुत मेहनत की है, पूरी मेहनत आलोक ने की है। एक बार आलोक हमारे अहिरवार जी को ताली बजाए, बहुत मेहनत की सबके लिए। हाँ बहन, क्या नाम है आपका?
उमाबाई अहरवाल, यही जबलपुर नाका दमोह से हूँ।
कहाँ से हो बहन? अच्छा, तो आपको उन्होंने बुलाया था?
जी, हम लोग पहले काम के सिलसिले में वहाँ गए थे, हमारे पति।
हाँ।
तो उसके बाद में आना जाना शुरू कर दिया। जो बताया मेरे पति ने कि प्रलोभन दिया था, तो दवाई के लिए भी देते थे पैसा, ले जाते थे या छोड़ देते थे घर में। तो हम लोग ने डुबकी भी लगाई।
अब अब आप सनातन में आना चाहें, आप सनातनी ही हो क्या?
अब हम हिंदू धर्म जी
पुनः सनातन को स्वीकार पूर्णतया करना चाहें?
जी नहीं।
अब तो नहीं बहकेंगी बहन, आशीर्वाद, खुश रहो बहन, काऊ की नजर नहीं, काऊ की नजर ना लगे बहन। और भी निवेदन है आप सबसे, और हम आज आरती करवा रहे हैं। अब दूसरी बात हम बताबो भूल गए थे, हम फिर भूल जाएंगे। एक एक मिनट हम सबको कल परसों का दरबार हो जाने दो, तीसरे दिन बाहर के तो नहीं है कोई, सब यहीं के हैं ना, तो यहीं पर हम एक एक मिनट सबको मिलेंगे और अर्जी भी बब्बाजू के चरणन में लगा भी, ताकि तुम्हारे घर की ऊपर बालाजी की कृपा भी, संतन की कृपा भी बनी रहे। और आज आरती करो, सनातन धर्म की जय बोलो, अपने घर के बाहर सब जने झंडा लगाओ। जो बीत गो सो बीत गो, मन में कोनो मलाल नहीं रखने है, हो जान दो, समय चक्कर हुई बालाजी को नाम लो अब, लेकिन अब होन ना दइयो, हमारी हाथ जोड़ के निवेदन है।
अब ऐसा मत होने जाए, समाज की नाक ना कटवाइए।
गौरतलब है कि बुंदेलखंड में बड़े पैमाने पर दलित जातियों में धर्म परिवर्तन के लिए कई वर्षों से मिशन चल रहा है। इसी मिशन के तहत अनेक आदिवासी और दलित बाहुल्य इलाकों में लोगों ने धर्म परिवर्तन कर लिया है। कई लोग बौद्ध धर्म में शामिल हुए हैं तो कई लोग ईसाई धर्म में शामिल हो गए हैं। इन तमाम चर्चाओं का केंद्र दमोह जिला भी रहा है। दमोह में चौबीस दिसंबर से एक जनवरी तक बागेश्वर धाम पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की श्री राम कथा चल रही है और इसी कथा के दौरान ऐसे दो सौ से ज़्यादा लोग यहां पहुंचे और उन्होंने अपनी आप बीती सुनाई। पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने भी इन सब परिवारों की आप बीती सुनी और उन्हें वापस सनातन संस्कृति में लाने के लिए शपथ दिलाई। इतना ही नहीं, पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने इन लोगों से बातचीत की और इसके बाद इन सबको कथा स्थल पर मंच के समीप आरती के लिए भी ले गए। उन्होंने कहा कि पराये धर्म को स्वीकार करने से अच्छा है अपने धर्म की रक्षा करते हुए प्राणों की बलि देना। उन्होंने ऐसे दलित परिवारों को भगवान रविदास के संदेश भी सुनाए।
बोलो बागेश्वर धाम की। साधु पटकी। अब दोनों हाथ उठाओ, सब लोग मुट्ठी बांधो, कहो हम आज सभी दमोह में यह संकल्प लेते हैं, आज से हमेशा जीवन पर्यंत अपने संतों की, सनातन धर्म की रक्षा के लिए प्राण दे देंगे, परंतु भूल कर भी अन्य धर्म में नहीं जाएंगे। हम शपथ खाते हैं, हम शपथ खाते हैं श्री हनुमान जी महाराज, रविदास महाराज, मीराबाई, महर्षि वाल्मीकि, गोस्वामी तुलसीदास, जागेश्वर महादेव, बागेश्वर बालाजी, इनके चरणों की सौगंध खाते हैं। हम भूलकर कभी दूसरे धर्म में नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे। अब आप लोग जो गए थे वो कहो हमसे जो भूल हुई है दूसरे धर्म में जाने की, प्रभु हमें क्षमा करो, हनुमान जी हमें क्षमा करो, हे रविदास महाराज जी हमें क्षमा करो,
हमसे जो भूल हुई है दूसरे धर्म में जाने की, प्रभु हमें क्षमा करो, हनुमान जी हमें क्षमा करो, रविदास जी महाराज हमें क्षमा करो,
हे महर्षि वाल्मीकि जी हमें क्षमा करो,
हे महर्षि वाल्मीकि जी हमें क्षमा,
गोस्वामी तुलसीदास जी हमें क्षमा करो।
गोस्वामी तुलसीदास जी।
सब संतन की जय हो, सनातन धर्म की, बागेश्वर धाम की, बागेश्वर धाम की। अब दोनों हाथ मलो, बढ़िया फटकार लगा दो, सो जो ना लाए बलाए है बा उनकी उतई पहुंचा। पैसा भटाए रही उनके सुटाए।
हाँ, आओ तुम्हें कहा। अब आदमी कहने लगा महाराज जी हमने कुछ भी नहीं किया है, करने वाले बालाजी हैं और आप लोगों पे खूब कृपा बनी रहे। अब बैठ जाओ सब जने, तुरंत बैठ जाओ।